आज हमने आइस्क्रीम स्टिक्स ली है और फेविकॉल लिया है अपना सो हम फेविकॉल से आज एक तरह का हम मैट बनाएंगे जो आपके डाइनिंग में टेबल में यूज होता है ग्लास रखने लिए काप यूगने से कॉस्टर भी कहा जाता है सो आप देखिए हम कैसे बनाएंगे बिटा मेरे पास स्टिक्स है आइस्क्रीम स्टिक्स ओके इसे वन कलरफुल लेना है तू त्री और फूर हम लोग ऐसे थोड़ा सा कलरफुल ले लेंगे और फूर ऐसे रखेंगे यहीं आइसे रखेंगे अब हमें क्या करना है थोड़ा सा गया अपने के फैवेकॉल लगाना है वाने त्टो त्ट्री पांद फूर अब एक जो है आइसे कलर फॉल एक्स्रीम स्टिक्स उसे पेस्ट करना है ऐसी नेक्स्ट वाला करेंगे हम लोग थोड़ा ग्याब देके ना हमें भी पेस्ट करना है और बहुत इजी है ये आप लोग घर के लिए टाइनिंग टेबल के लिए या आपके टेबल में कप रखने के लिए आपका कप ममी का कप किसी कभी कप हो ग्लास का छोटा सा प्लेट रखने के लिए यूसफुल हो रहा देख़ए फिर जब बन जाएगा तो बहुत सुंदर लगी गई है और इसे जो है आपको इसको आप क्या करना है आपने अभी हम इसको सूखने देंगे सूखने के बाद अगर हम इसको ऐसे शेप दें तो यह ट्राइंगल हो सकता है ठीक है आप चाहे तो और शेप में भी बना सकते हैं देखो किता प्यारा लगा है बाबाई टटर ठेक केर अलोफ यह